राफाल का मुद्दा जो है उस जहाज को लेकर राहूल गांदी ने सीधा सीधा आप पर करप्शन, क्रोनी कैपिटलिजम इसका ऐलिगेशन किया है लेकिन आप चुप रहें आपने कभी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि अनिलंबानी आपके दोस्त है, आफसेट में आपने उनका नाम लेकर फ्रांस के प्रेजिडेंट पर प्रेशर डाला, डसौर पर प्रेशर डाला और उसकी वज़े से रफाल खरीदना पड़ा, ज्यादा दाम देकर खरीदना पड़ा, लेकिन आप कोई सफाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन आपने कुछ नहीं किया और सीधा-सीधा आप पर इल्जाम था, नमबर वन, यह मेरे पर व्यक्तिगत आरोप नहीं है, एक सरकार पर आरोप है, सरकार पर आवा, मेरे पर व्यक्तिगत आरोप है, तो उनको खोच करके निकालना चाहिए, कि किस ने दिया, क्या गाहां दिया, कहा रखा, सब निकालना चैए extrapol, दूसरी बात है, कि सवंशद में मैंने विस्तार से जवाब दिया है, जहां भी मुझे पबलिक में बोलने का मोका मिला है, मैंने इस विस्तार से बताया है, तीसरी बात है, सुप्रिम कॉट तक मसला क्लियर हो चुका है, प्रतिजी ने बयान दे दिया है भारत के प्रधान मंतरी ने बयान दे दिया है उनको इतना कर लीजिए जो इतने सवाल मुझे पूछ रहे हैं वे जब भी बुले आप इतना कोई मीडिया में हिम्मत होनी चाहिए उनको पूछे कि ठेल यह आप बताई सिद्ध कीजिए आप आरोप लगा रहे हैं हमें बताईया या सहे पत्थर मारके भाग मत जाईए एक तो सवाल पुछिए उनको कहीं तो देख हुए है यहां का voilà यहां का लिंग यहां का यह तो दे नहीं पारें बोलते चले जा रहे हैं अब मुझे बताईए उनको यह बोलने की बिमारी है तो म मुझे बार-बार उसी में उलते रहना चाहिए कि मैंने एक बार जवाब दे दिया पार्लमेंट में दे दिया सुप्रिम कोर से मामला आया दूसरी बात है देश में चर चाहिए होनी चाहिए कि आध्यादी के बात लगातार डिफेंस दिल हमेशा विवादों में क्यों आये है ऐसा कौन सा वर कल्चर बना है कि देश में इस प्रकार से डिफेंस दिल को ही विवादों में डाल करके हमारे देश की सेना को और दूरबल करना कर शडियंतर कौन कर रहा है क्या कारण है दूसरी बात है डिफेंस दिल में दलालों को क्या जरूरत है क्या इन दलालों के बेन नहीं होता तीसरी बाते में किन इंडिया अगर 70 साल पहले शुरूब हो सा भारत खुद अपने संस्थर बनाता तो यह बहार से जो मनाई ठाने वाला करिद रास्ता है उjak बंद क्लिक हो नहीं होता कोशिश कर रहा हूं दूसरी बात है जो लोग कि सेना को दुर्बल बनाना चाहते हैं आरोप के मड़ देते हैं क्या मुझे मेरत पर आरोप लगे इसकी चिंता करनी चाहिए कि मेरे देश की आवश्यक्ताओं को पुरा करना चाहिए मैंने टाइक किया है जितनी गालिया पड़ेगी मैं खाऊंगा जितने आरोप लगेंगे लगने दीजिए मैं इमानदारी रास्ते पर चलूँगा राश्ट्र रक्षा को प्राक्प्रिक्ता देते हुए चलूँगा मैं मेरे सेना के जमानों को उनके नसीब पर नहीं छोडू क्योंकि मैं इमानदारी और सत्य के साथ जीने वाला इंसान हूं इसलिए जूठे आरोपों से डर करके मैं मेरे देश की सेना को दुर्बल नहीं कर सकता हूं मैं मेरे देश की सेना को निहत्ती नहीं कर सकता हूं देश को जो आवश रखता है वो मिलना चाहिए